ए बी और सी तीनों जीपी में है, इन दोनों इक्वेशंस का एक रूट यदि कॉमन है तो ये तीनों एपी में होंगे, हमें प्रूव करना है। बच्चों ए बी सी तीनों जीपी में है, so what is the ratio of B and A is the ratio of C and B. अगर सक्सेसिव टर्म्स का रेशो कांस्टेंट होता है तो उसे बच्चों हम लोग जीपी कहते हैं, ज्योमेट्रिक प्रोग्रेशन कहते हैं, गुणोत्तर श्रेणी कहते हैं। So what is the ratio of B and A is the ratio of C and B बच्चों, और उस बेसिस पर बी इंटू बी बराबर आ जाएगा बच्चों ए इंटू सी, और इस बेसिस पर क्या हो गया बच्चों, बी स्क्वायर बराबर ए सी, बी स्क्वायर बराबर ए सी हो गया। अब हम जो पहली इक्वेशन है बच्चों, यदि मैं इस पहली इक्वेशन के डिस्क्रिमिनेंट को निकालता हूं बच्चों, तो इसका डिस्क्रिमिनेंट क्या होगा, इसका डिस्क्रिमिनेंट होगा बच्चों बी का square minus four times of बच्चों ए सी। भाई डिस्क्रिमिनेंट किसी भी quadratic equation का क्या होता है, B square minus four A C. अब यहाँ बी का काम कौन कर रहा है बच्चों, टू बी, ए का काम कौन कर रहा है, ए, और ये C. So B square minus four A C, और इस तरीके से बच्चों ये हो गया four B square minus four A C, और ये four times of B square minus A C. और आपको जो गिवन था कि ये तीनों जीपी में थे, तो मतलब ये आया, उससे ये आया, उससे ये आया, और उस बेसिस पर बच्चों B square minus A C बराबर जीरो आ गया। और यहाँ पर अगर मैं उसी को रखूं बच्चों, तो जो पहली इक्वेशन है उसका जो डिस्क्रिमिनेंट आ रहा है वो फोर इंटू जीरो, मतलब कितना आ रहा है बच्चों, जीरो। अगर डिस्क्रिमिनेंट जीरो आता है तो उसका मतलब होता है बच्चों की जो रूट्स होते हैं वो रियल होते हैं और एक जैसे होते हैं बच्चों। Roots are real and equal, बशर्ते जो कोफिशिएंट्स हैं वो सारे रियल ही हों। एनीवेज, तो वो तो हम लेकर चल रहे हैं कि यहाँ पर वो रियल हैं। सो बच्चों पहली इक्वेशन जो थी उसका डिस्क्रिमिनेंट आपने निकाला, वो आपको कितना मिला बच्चों, जीरो। वो आपको जीरो मिला। उस बेसिस पर आपने बोला कि जो फर्स्ट इक्वेशन है उसके दोनों रूट्स एक जैसे हैं और दोनों रियल हैं, और उस बात की पुष्टि हम कर भी सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, चलिए देखिए, A x square plus two और बी की वैल्यू क्या आ रही है बच्चों, बी की वैल्यू यहाँ पर देखिए आपको आ रही है रूट ए सी। भाई बी स्क्वायर बराबर A C, so that you can say B is equal to कितना बच्चों, root A C plus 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 C is equal to zero, ये आपके पास आया। और इस बेसिस पर बच्चों A x square plus two times of root A into root C into x plus root C का whole square is equal to zero. भाई ए जो आपके पास में था, एक मिनट इसको मैं थोड़ा सा आ, अलग तरीके से लिखने की कोशिश करता हूं बच्चों। ये जो आपके पास में है रूट ए इंटू एक्स का होल स्क्वायर लिख दिया जाए, I don't think anybody should have any problem. भाई ए को मैंने रूट ए का स्क्वायर लिख दिया और एक्स स्क्वायर को एक्स का स्क्वायर लिख दिया, प्लस टू टाइम्स ऑफ और ये root A into x into C plus root C का आ, जो है बच्चों आ, इसे एक सेकेंड, ये क्या लिखा बच्चों मैंने यहाँ पर, तो ये रूट सी था, ये रूट सी था, एक सेकेंड, ये तो रूट सी है बच्चों, और प्लस ये जो सी है इसे मैं रूट सी का स्क्वायर लिख देता हूँ। I repeat, a x square को रूट ए इंटू एक्स का whole square plus two times of root a into x लिख दिया, प्लस साथ में क्या बच्चों ये रूट सी प्लस सी को रूट सी का स्क्वायर। ये एक्स रूट के अंदर नहीं आएगा, ध्यान दीजिए, यहाँ एक्स रूट के अंदर नहीं आएगा क्योंकि एक्स का स्क्वायर है, एक्स रूट के बाहर था। अब आप ध्यान दें अगर बच्चों तो उस बेसिस पर आपके पास में क्या आएगा, a square plus b square plus two a b हो जाएगा बच्चों ए प्लस बी का होल स्क्वायर। होप आप इस बात को जानते हैं बच्चों। यहाँ पर ए एक्स स्क्वायर को मैंने ऐसा लिखा, इसे मैंने थोड़ा सा ऐसा, और सी को रूट सी का स्क्वायर, और इस तरीके से बच्चों a square plus b square plus two a into b, ये पिक्चर आएगी। अब चूंकि एक होल स्क्वायर बन रहा है, then even you can justify, then even you can say कि इस इक्वेशन के रूट्स इक्वल होंगे। भाई रूट्स इक्वल कब होते हैं? When it is becoming a perfect square, complete square बन रही है। सो इस बेसिस पर बच्चों root a into x plus root c बराबर जीरो, और उस बेसिस पर x की वैल्यू कितनी आ गई बच्चों, x की वैल्यू आ गई minus root c over a. Now you can say the first equation जो है बच्चों उसके दोनों रूट्स रियल इक्वल हैं और दोनों ही रूट्स की वैल्यू क्या होगी, minus root c upon a. Both the roots are this, दोनों रूट्स ही होंगे। तो फर्स्ट इक्वेशन के जो दोनों रूट्स होंगे बच्चों, फर्स्ट इक्वेशन के जो दोनों रूट्स होंगे वो ये होंगे। अब आपको ये भी गिवन है कि इन दोनों इक्वेशन का एक रूट कॉमन है और ये भी गिवन है, ये भी आपको मालूम पड़ गया कि पहली इक्वेशन के दोनों रूट सेम है। मतलब अल्टीमेटली देखिए पहली इक्वेशन के तो जो दोनों रूट्स हैं वो यही आ रहे हैं, पहला रूट भी यही आ रहा है, दूसरा रूट भी यही आ रहा है, आ रहा है भाई। पहली इक्वेशन का पहला रूट भी यही, दूसरा रूट भी यही, और दोनों का एक रूट कॉमन है। तो ऐसा कैसे पॉसिबल है कि दूसरी इक्वेशन का जो एक रूट होगा वो इन दोनों में से कोई एक होगा? भाई common root का मतलब क्या होता है कि जैसे पहली इक्वेशन के रूट्स हैं अल्फा बीटा, तो दूसरी के या तो होंगे अल्फा गामा या फिर बीटा गामा, यही होंगे। भाई पहली इक्वेशन के रूट्स हैं अल्फा बीटा और दूसरी इक्वेशन के रूट्स हैं बीटा गामा, तो उनका common root हो गया बीटा। अदरवाइज अगर पहली इक्वेशन के रूट्स है अल्फा बीटा और दूसरी इक्वेशन के रूट्स है अल्फा गामा, तो अल्फा कॉमन हो गया। तो भाई एक बात है कि अगर इस इक्वेशन के दो अलग-अलग रूट्स होते तो मुझे पहचानना पड़ता कि उन दोनों में से कौन सा वाला रूट कॉमन होगा। अगर फर्स्ट इक्वेशन के दो डिफरेंट रूट्स होते तो मुझे ये पहचानना पड़ता कि इन दोनों में से कौन सा रूट कॉमन होगा। लेकिन यहाँ फॉर्चुनेटली एक अच्छी बात यह कि फर्स्ट इक्वेशन के जो दोनों रूट्स आ रहे हैं वो सेम आ रहे हैं, तो दोनों में से ही कोई एक रूट कॉमन कर लेंगे। अब जो भी रूट इस होगा वो इन दोनों में से कोई एक रूट इसका कॉमन होगा तो वो उसे भी सेटिस्फाई करेगा। तो चलिए साहब इसे हम लोग सेटिस्फाई कराते हैं। डी और ब्रैकेट ये कितना माइनस सी अपॉन ए का होल स्क्वायर, plus two E और ये क्या बच्चों minus C upon A plus क्या बच्चों एफ और इज इक्वल टू कितना बच्चों जीरो। ये कुछ आया डी और एक्स की जगह पर दोनों में से किसी एक को रखना है, बाई चांस दोनों सेम है रख दीजिए किसी भी एक को। तो ये लीजिए साहब ये डी और माइनस का स्क्वायर बच्चों प्लस होगा और ये डी सी अपॉन ए, भाई माइनस का स्क्वायर प्लस हो जाएगा, रूट हट जाएगा और ये आपके पास में कितना आएगा बच्चों minus two E root C upon A plus F is equal to कितना बच्चों जीरो। अब यहाँ से आपके पास में ये D into C upon A plus F is equal to कितना बच्चों two E into root C upon A. ये पिक्चर आपके समक्ष बनकर आ जाएगी। भाई आपने ये जो है प्लस वालों को तो लेफ्ट हैंड पर रखा लेकिन माइनस वाले को आप आर एच एस पे ले गए। अब आपको क्या प्रूव करना है बच्चों, D upon A, E upon B और एफ अपॉन सी, ये तीनों काहे में बच्चों एपी में है, ये प्रूव करना है। तो एक काम करते हैं, हम इस पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को बच्चों हम लोग सी से डिवाइड कर देते हैं, डिवाइडिंग बाय सी। यदि मैं इस पूरे एक्सप्रेशन को सी से डिवाइड करूंगा तो मैं क्या पाऊंगा बच्चों, जब मैं इस पूरे एक्सप्रेशन को सी से डिवाइड करूंगा तो ये D C upon A C plus F upon C is equals to two E into root C upon root A, और इस पूरे को मैंने किससे डिवाइड कर दिया बच्चों, सी से। इस पूरे के पूरे एक्सप्रेशन को मैं जब सी से डिवाइड करता हूँ, न्यूमरेटर में डी सी था, अपॉन में ए था, सी से डिवाइड कर दिया, एफ था, सी से डिवाइड कर दिया, two E into root C upon root A था, सी से डिवाइड कर दिया। अभी यहाँ पे सी से सी क्या हो गया बच्चों, कैंसल, और क्या आ गया यहाँ पर आ गया बच्चों डी अपॉन ए आ गया, और ये क्या हो गया बच्चों एफ अपॉन सी हो गया। और यहाँ पर देखिए बच्चों ये टू ई तो है ही सही, और ये रूट सी है और ये सी है, रूट सी से सी जाएगा बच्चों तो कितना बचेगा, एक सी बचेगा। I repeat, ये रूट सी है और ये सी है, रूट सी से सी जाएगा बच्चों तो रूट सी बचेगा, सो ये root A into root C हो जाएगा। और इस तरीके से बच्चों D upon A plus F upon C is equals to बच्चों टू ई, और चूंकि आपको गिवन है ए बी सी तीनों जीपी में है, मतलब ये है, मतलब ये है, मतलब ए सी बराबर बी स्क्वायर है, सो ए सी बराबर बी स्क्वायर कर दीजिए बच्चों, आ जाएगा बच्चों। ये जो ए सी था उसे मैंने बी स्क्वायर लिख दिया, और इस तरीके से बच्चों D upon A is plus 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 D upon A, ये D upon A plus F upon C is equals to कितना बच्चों two E upon B square का रूट कट कर बी बचेगा। और इसे आप अगली स्टेप में क्या लिख सकते हैं बच्चों, इसे आप अगली स्टेप में लिख सकते हैं D upon A plus F upon C और इज इक्वल्स टू बच्चों ये E upon B plus E upon B. अरे मैं एक एक स्टेप लिख रहा हूं आपके लिए। ये जो टू ई अपॉन बी है उसे मैं E upon B plus E upon B लिख रहा हूं, और उस बेसिस पर बच्चों मैं क्या पा रहा हूं कि F upon C minus E upon B is equals to बच्चों E upon B minus D upon C. बड़ा छोटा सा काम मैंने करा कि मैंने ये जो एफ अपॉन सी, ये जो दो ई प्लस सी थे, ई अपॉन सी थे, उनमें से एक को मैं एल एच एस पे ले गया और इस वाले को मैं आर एच एस पे ले गया। भैया एक ई अपॉन बी को मैं एल एच एस पे ले आया, माइनस का हो गया, डी अपॉन ए जो एल एच एस पे प्लस का था वो उधर जाकर माइनस का हो गया। और आपको पता है बच्चों कि एफ अपॉन सी और ई अपॉन बी का जो डिफरेंस है, इन दोनों का जो डिफरेंस आ रहा है वही डिफरेंस इन दोनों का भी आ रहा है। ध्यान दीजिए, एफ अपॉन सी और ई अपॉन बी का जो डिफरेंस आ रहा है, आप गौर कीजिए, एफ अपॉन सी और ई अपॉन बी का जो डिफरेंस आ रहा है वही ई अपॉन बी और डी अपॉन सी का डिफरेंस आ रहा है। इन दोनों का डिफरेंस अगर इन दोनों के डिफरेंस के बराबर है तो ऐसी स्थिति में वो काहे में कहलाएंगे बच्चों, एपी में। भाई एपी में कब होते हैं, जब सक्सेसिव टर्म्स का डिफरेंस कांस्टेंट हो, और जब सक्सेसिव टर्म्स का रेशियो कांस्टेंट हो तो उसे हम जीपी में बोलते हैं। तो प्रॉब्लम है, हमें यही कहा था साहब कि ये प्रूव कीजिए कि तीनों, अगर इन दोनों का एक रूट कॉमन है तो ये एपी में होंगे, हमें यही प्रूव करना है। लैंग्वेज थोड़ी सी कुछ अलग किस्म की थी। I repeat, question में क्या दे रखा बच्चों, ये तीनों जीपी में है। अब अगर तीनों जीपी में है तो जो रेशो इन दोनों का वही रेशो इन दोनों का, तो b upon A is equal to C upon B, cross multiply करा, एक एक स्टेप मैंने आपके लिखी, बी स्क्वायर बराबर ए सी, तो बी बराबर रूट ए सी, मतलब बी स्क्वायर माइनस ए सी बराबर जीरो। अब पहली इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट निकाला, फोर कॉमन निकाल के B square minus four A C की वैल्यू बाई चांस जीरो थी तो जीरो आ गया, मतलब रूट्स रियल और इक्वल हो गए, रूट्स रियल और इक्वल हो गए। जस्ट समझने के लिए हमने, मैंने आपको बताया, अदरवाइज उसके बगैर भी आपका काम हो रहा था कि b बराबर कितना आता, रूट ए सी, जो b की वैल्यू आई थी that you put here in equation number one. आप b की वैल्यू को यहाँ रख दीजिए, मैंने रखी बच्चों, b बराबर कितना, रूट ए सी। अब ए एक्स स्क्वायर को रूट ए इंटू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकता हूँ, plus two root A, root A C को ब्रेक कर लिया, root A into root C और सी को रूट सी का स्क्वायर, और इस तरीके से A square plus B square plus two A B, A plus B का होल स्क्वायर और एक्स बराबर कितना आ गया बच्चों, minus of root C upon A. अब बाई चांस चूंकि ये होल स्क्वायर बन रहा है इसलिए मैं बोल सकता हूं कि जो दोनों रूट्स होंगे वो इक्वल होंगे, मतलब पहली इक्वेशन के दोनों ही रूट्स सेम है, पहली इक्वेशन के दोनों ही रूट्स सेम है। क्लियर हो गया इससे, since it is becoming a whole square, और यही तो होता है। अब आपने एक्स की वैल्यू जो भाई, अब इन दोनों में एक रूट कॉमन है, अब इन दोनों में से कोई एक रूट इसका होगा, अब बाई चांस दोनों ही सेम है तो दोनों में से किसी को भी ले लीजिए, आप इसको कर लीजिए या इसको कर लीजिए, एक ही बात है। अब जो रूट कॉमन होगा वो इसको सेटिस्फाई करेगा, आपने इसको सेटिस्फाई कराया, माइनस का स्क्वायर प्लस हो गया, यहाँ माइनस, और फिर प्लस प्लस वालों को आपने एक तरफ रखा, माइनस वाले को आप दूसरी तरफ ले गए, और फिर पूरे को सी से डिवाइड किया, यहाँ सी से सी कैंसिल, यहाँ सी, और यहाँ कुछ ऐसी पिक्चर बन जाएगी। और ए सी को बाद में आपने बी स्क्वायर लिखा, बी स्क्वायर का रूट बी हो गया, और फिर थोड़ा सा आपको मैथमेटिकल, अ, कुछ मैनिपुलेशन करना पड़ा, कुछ हल्का फुल्का कन्वर्शन करना पड़ा, और आपने देखा कि जो डिफरेंस इन दोनों का आ रहा है वही इन दोनों का आ रहा है, इसलिए ये एपी में होंगे। मेरे पास सॉल्व करने की ये मेथड थी, हो सकता है आप कुछ और मेथड से भी सॉल्व कर पाए हों।